एक फ्रेंडली मैच में elvish yadav ने मुनव्वर को झप्पी क्या पाली, बात तो मारपीट तक पहुंच गई। लड़ाई यहां तक पहुंच गई है दोनों फैंस के बीच में। एक तरफ तो मैक्सटर्न है और दूसरी तरफ elvish yadav के फैंस है कि अब एफआईआर दर्ज हो चुकी है, elvish yadav को पुलिस पकड़ रही है। फैंस पूछ रहे हैं एल्विश की गिरफ्तारी होगी तो होगी कब? और सोशल मीडिया एक्स के ऊपर एल्विश के जो फैंस हैं वो खुद लगातार ट्रेंड करा रहे हैं अरेस्ट elvish yadav. लेकिन ये पूरा जो झगड़ा है मैक्सटर्न का और elvish yadav का, वो कहां से शुरू हुआ? क्या वजह रही कि ये दोनों मारपीट तक और, और बाकायदा पब्लिकली मारपीट तक उतारू हो गए? इसके बारे में आपको बताती हूँ। दोनों की प्रोफाइल मैंने खोल रखी है इस वक्त ट्विटर के ऊपर। ये आपको मैक्सटर्न की प्रोफाइल दिखाई दे रही है और ये elvish yadav की प्रोफाइल है। सात मार्च का जो इसमें अभी मुझे आ, इनका दोनों का ट्वीट दिखाई दे रहा है वो सबसे पहले मैं आपको दिखाती हूँ। मैक्सटर्न की प्रोफाइल पर आते हैं। मुनव्वर को जो झप्पी पाई थी ना elvish yadav ने, वो दरअसल ट्वीट की गई थी मैक्सटर्न की तरफ से और उन्होंने इसके ऊपर कोट करते हुए लिखा, ये देखिए फोटो डाली और उसके ऊपर लिखा Elvish Yadav and Munawar love story. बस यही बात जो थी वो एल्विश को भी खटक गई और उनके फैंस को भी खटक गई। फिर उसके बाद ये एक और video heartfelt line by Elvish भाई, ये मैक्सटर्न की तरफ से ट्वीट की गई और उसमें उन्होंने गाली का भी इस्तेमाल किया है। एल्विश के लिए गाली का इस्तेमाल यहां पर मैक्सटर्न की तरफ से किया गया है। इस वीडियो के बाद, इस वीडियो के बाद एल्विश ने कहा कि भाई तो दिल्ली में ही रहता है ना, सोचा याद दिला दूं। ये धमकी देने वाला ट्वीट है। यहाँ पर धमकी देते हुए दिखाई दिए एल्विश मैक्सटर्न को कि तू दिल्ली में ही रहता है तो मुझसे पंगा लेने की जरूरत है नहीं। इसको कोट करते हुए मैक्सटर्न ने लिखा thanks भाई। अब ये जो लड़ाई है ये यही सोशल मीडिया के ऊपर बढ़ती चली गई, भड़कती चली गई और फिर उसके बाद मैक्सटर्न ने कहा कि मिलने आता हूं। और मैक्सटर्न का ये कहना है, जो उन्होंने News18 इंडिया से बातचीत में बताया कि मुझे लगा नहीं था कि पब्लिकली एल्विश ऐसी कोई हरकत करेंगे तो मैं मिलने चला गया। ये रास्ते में है, गुड़गांव के रास्ते में मैक्सटर्न इस वक्त है और वो मिलने जा रहे हैं एल्विश से, या अब हम यूं भी कह सकते हैं कि खुद पिटने जा रहे हैं वो एल्विश से। फोर्टी मिनट्स अवे, ये उन्होंने अपने फैंस को बताया। फिर उसके बाद ये देखिए मेट्रो में इस वक्त बैठे हुए हैं मैक्सटर्न और उन्होंने ये ट्वीट किया हेडेड टू गुड़गांव। ये अपने मिनट टू मिनट वाला जो कहते हैं ना अपडेट, अपने फैंस को यही वो दे रहे हैं कि भाई अब मैं मिलने जा रहा हूँ, अब मैं गुड़गांव जा रहा हूँ, अब मैं चालीस मिनट के रास्ते पर हूँ, या उस वक्त शायद उन्हें पता नहीं था कि वो अपने पिटने के रास्ते पर हैं। मैक्सटर्न आगे बढ़ते हैं। फिर उसके बाद ये उन्होंने अपना एक जो चैट हुई थी एल्विश के साथ वो दिखाया और इसमें उन्होंने कहा कि भाई गुड़गांव जा रहा हूँ, टाइम से पहुंच जाओ, साढ़े बारह ए एम। फिर उसके बाद उन्होंने कहा दस बजे निकल रहा है यहाँ से। मतलब ये उन्होंने जताने की बताने की कोशिश की कि हमारी बाकायदा चैट हुई है और एल्विश के कहने पर ही मैं गुड़गांव जा रहा हूँ। ये आप देखिए elvish yadav का नंबर अपने फोन में सेव किया हुआ है मैक्सटर्न ने। Heading to Gurgaon at ten P M रात के समय।
अपडेट वो देते हुए चल रहे हैं अपने तमाम फैंस को। और बस फिर उसके बाद वहां पहुंच करके जो मार पिटाई हुई है, जैसे एल्विश अपने दोस्तों के साथ वहां पर पहुंचे हैं और घुसते ही जिस तरह से ताबड़तोड़ पिटाई उनकी शुरू हो गई, वो सारी बातें उन्होंने अगले वीडियो में बताई। और तब से लेकर के अभी तक maxtern एक बार तो ट्वीट कर रहे हैं, फिर दूसरा वीडियो एल्विश की तरफ से ट्वीट किया जा रहा है, फिर एक वीडियो maxtern की तरफ से आ रहा है जिसमें ये दोनों ये बता रहे हैं कि भाई हमारी गलती नहीं थी। एल्विश ये कह रहे हैं मुझे उकसाया गया, maxtern ये कह रहे हैं कि मुझे तो पता ही नहीं था कि वो लोगों को लेकर के साथ आ जाएंगे और सीधा मारना पीटना शुरू कर देंगे। क्या क्या धाराएं लगाई गई हैं एल्विश के ऊपर, वो यहां पर maxtern ने बता दिया है। आईपीसी की धारा एक सौ सैंतालीस, एक सौ उनचास, तीन सौ तेईस, पाँच सौ छह, इन सब के तहत एल्विश के ऊपर मामला दर्ज हुआ है। और वहीं जो सबसे ताज़ा वीडियो एल्विश का दिखाई दे रहा है उसमें एल्विश ये बता रहे हैं कि कैसे, किस तरह से जो उनकी स्टोरी है, उनका ये कहना है माई साइड ऑफ स्टोरी। ये देखिए elvish yadav ने बाकायदा वीडियो ट्वीट करके बताया कि एक तरफा जो स्टोरी है उसके चक्कर में आप मत पड़िए, सिक्के के दोनों पहलू होते हैं, तो जो मेरा वाला पहलू है और जो मेरी वाली स्टोरी है वो भी दर्शकों के सामने जरूर जानी चाहिए। तो एक एक करके एक बार एल्विश या फिर दूसरी बार हम कह सकते हैं कि maxtern अपनी अपनी बातें बताते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये देखिए कुछ देर पहले का, चार घंटे पहले का ये वीडियो है जिसमें माई साइड ऑफ स्टोरी बताते हुए एल्विश दिखाई दे रहे हैं, जिसमें वो साफ-साफ कह रहे हैं कि वो खुद वीडियो शूट कर रहा था, maxtern खुद पहन करके वहां पर लेपल आया था, उसने माइक लगाया हुआ था, तो ये उसकी पूरी रणनीति थी। और उधर maxtern कह रहे हैं कि आप तो देख सकते हैं मैं दुकान में बैठा हुआ हूँ, मैंने तो हाथ उठाया नहीं, सीधे एल्विश पहुंचे और मारना पीटना शुरू कर दिया। तो अभी फिलहाल ये दोनों एक दूसरे के ऊपर ठीकरा फोड़ते दिखाई दे रहे हैं। पर बड़ी बात, एल्विश कहाँ है, पुलिस कर क्या रही है, क्योंकि गिरफ्तारी एल्विश की अब तक नहीं हो पाई है और ये पहली बार इतनी धाराओं के तहत मामला एल्विश के ऊपर दर्ज हुआ नहीं है। बहुत से ऐसे मामले हैं जो इसके पहले भी एल्विश के ऊपर दर्ज हो चुके हैं, कई धाराओं के तहत मामले दर्ज हो चुके हैं, वो चाहे मार पिटाई का है, ट्रोलिंग का है, सांपों के जहर का है, तमाम मामले। और अब एक बार फिर से फंस गए हैं यहाँ पर elvish yadav.